आपने किसी व्यक्ति को पैसे दिए और वो अगर आपके पैसे वापस ना करे, इस कंडीशन में आप क्या करेंगे? क्या है कानूनी प्रक्रिया पैसे वापस लेने की? इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करेंगे। नमस्कार, आप सभी का बहुत स्वागत है। आपने शुरुआत अशोक पांडे के साथ में की है। जानकारी लेते हैं और जानने की कोशिश करते हैं, अगर आपने किसी व्यक्ति को पैसे दिए और अगर वो आपके पैसे वापस नहीं कर रहा है तो इससे संबंधित कानूनी प्रक्रिया क्या होगी। सबसे पहले आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आजकल सारा कुछ इंटरनेट और टेक्नोलॉजी का ज़माना है, मोबाइल फ़ोन से पैसे ट्रांसफ़र होते हैं, तो आप कैश देने से कतराएं, आप कैश देने से बचें। सामने वाला अपनी कितनी भी मजबूरी बता रहा हो, आपको जो पैसे हैं वो ऑनलाइन ही ट्रांसफ़र करने हैं। इससे क्या है, अब से एक साल बाद भी अगर आपको आवश्यकता पड़ी, ज़रूरत पड़ी, तो उस कंडीशन पर आपके पास में उस सबूत के तौर पर जो आपने वो पैसे भेजे हुए हैं उसकी डिस्क्रिप्शन डिटेल्स होगी। पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट। दूसरी जो बड़ी गलती हम ये करते हैं कि पैसे लेते समय हम ब्याज में कई बार पैसे दे देते हैं, इंटरेस्ट में पैसे देते हैं, तो उससे बचें आप, वो आप ना करें, वो ज़्यादा बेहतर है। और अगर देते भी हैं तो उसके लिए आप एक स्पेसिफिक अग्रीमेंट बना लें, और जो आप स्पेसिफिक अग्रीमेंट बनाएंगे, कितना पैसा आपने दिया, जिस व्यक्ति के सामने वो पैसे दिए, दो गवाहों के साइन ज़रूर करवा लें, स्टैम्प पेपर में करवा के एटलीस्ट नोटरी तो ज़रूर करवा लें, क्योंकि कल को वो व्यक्ति अगर मना कर दे तो कि हमने पैसे नहीं लिए, या आपको मैंने कभी कैश पैसे दिए थे वो पैसे आपने रिवर्स किए हुए हैं, तो कुछ भी हो सकता है। इस वजह से सतर्कता ज़रूरी है। आप हमेशा इस बात का ध्यान में रखें कि जब कभी आप पैसे दे रहे हैं उस समय आप अग्रीमेंट ज़रूर कर लें, स्टैम्प पेपर में करें, दो व्यक्तियों के सामने स्टेटमेंट ज़रूर उसके रिकॉर्ड हो जाएँ और उसको नोटराइज आप करवा करके अपने पास में रखें, वो काफ़ी आपको मदद करेगा। तीसरी महत्वपूर्ण बात, जब कभी भी आप पैसे दें, मान लीजिए आपने मुझे एक लाख रुपए दिया, अब आप उसका एक चेक ले लें। चेक ले लेने से क्या होगा कि अगर मैंने वो पैसे आपको विद इन अ टाइम या लिमिटेड जो आपने टाइम डिटरमाइन किया था उस समय पे नहीं देता, तो आप मेरे खिलाफ में वो चेक बाउंस के जो प्रोसीडिंग होती है वो शुरू कर सकते हैं। एक और महत्वपूर्ण बात, जो आप पैसे दे रहे हैं सामने वाले व्यक्ति को, उससे संबंधित जो आपकी डिटेल्स है उसे संभाल के रखें, क्योंकि अगर वो खो जाएगी, गुम जाएगी, फिर आप अपनी बात को साबित नहीं कर पाएंगे। तो इस वजह से काफ़ी ज़रूरी होता है कि जब कभी हम पैसे दें, उस पैसे का ब्यौरा, उसकी डिटेल सबूत के तौर पर हमारे पास में होनी चाहिए। अब सपोज डेट मान लेते हैं मैंने आपको पैसे दिए थे पाँच लाख रुपए, अब आप पैसे मुझे वापस नहीं कर रहे हैं, तो मेरे पास में दो या तीन ऑप्शन हो सकते हैं। पहला तो इंटेंशन अगर आपका गलत है, मतलब आपने धोखाधड़ी करके मुझसे पैसे ले लिए, तो मैं आपके खिलाफ में एफआईआर भी दर्ज कर सकता हूं। दूसरी बात, सिविल लिटिगेशन में जाओ, क्योंकि ज़्यादातर हम अपने दोस्तों को देते हैं, रिश्तेदारों को देते हैं, अब उनको जेल थोड़ी ना भेज देंगे, तो उस कंडीशन पर हम रिकवरी ऑफ मनी का केस उनके खिलाफ में फाइल कर सकते हैं, जिसके लिए पहले हमें एक लीगल नोटिस उन्हें भेजना पड़ता है। और लीगल नोटिस में अगर वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता मामला, मेरे पैसे वापस आ जाते, वेल एंड गुड, नहीं आता तो मैं कोर्ट में फिर रिकवरी ऑफ मनी का एक समरी सूट फाइल करूंगा, कोर्ट मेरे पैसे मुझे वापस करवा देगी। तीसरी बात, जब कभी आप चेक का जो होता है, चेक बाउंस के जो मामले आ जाते हैं, वहाँ पर भी आपको एक लीगल नोटिस भेजना होगा और फिर अगर पेमेंट आपका नहीं आया तो 138 नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट की कार्रवाई करते हुए आप उस पैसे को रिकवर करने की कोशिश करेंगे। और अगर इंटेंशनली गलत तरीके से किसी व्यक्ति ने आपके पैसे लिए हैं तो वहाँ पर आप एफआईआर लोकल पुलिस स्टेशन या नज़दीकी पुलिस स्टेशन में दर्ज कर सकते हैं। अगर लोकल पुलिस स्टेशन आपकी एफआईआर दर्ज नहीं करती तो आप मैजिस्ट्रेट कोर्ट में भी शिकायत कर सकते हैं। दो प्रोविजन है उसके, 156 सबसेक्शन 3 सीआरपीसी 1973 का जो कानून है, जहां पर डायरेक्ट मैजिस्ट्रेट को आप शिकायत कर सकते हैं कि ऐसा ऐसा हो गया, पुलिस मेरी एफआईआर नहीं लिख रही। दूसरा, जहां पर सेक्शन 200 में मैजिस्ट्रेट को आप कंप्लेंट केस फाइल कर सकते हैं। फिर वहां पर जो कोर्ट है वो पुलिस को डायरेक्शन नहीं देगी कि आप एफआईआर लिखो, इनफैक्ट जो पूरी प्रक्रिया है वो फिर कोर्ट में ही चलती है। ये कुछ तरीके होते हैं जहां से आपने दिए गए पैसों को रिकवर कर सकेंगे। जब आप किसी बिजनेसमैन, व्यापारी के साथ में किसी व्यापार के लेन देन से संबंधित पैसों की बात करें तो वहां पर बिल ज़रूर ले लें। बिल लेने से ये साबित होगा कि आपने किया है, या उनकी एक रिसीविंग ले लें तो उससे ये साबित होगा कि इतना पैसे का लेन देन बचा हुआ है और वो सबूत के तौर पर आप कोर्ट में रख सकेंगे। आपको ये जानकारी कैसी लगी ज़रूर मुझे बताइएगा। कोई प्रश्न है कमेंट बॉक्स पे आप मेंशन कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर मुझे डायरेक्टली बात करना चाहें, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है, जहां से डायरेक्टली अपॉइंटमेंट बुक करके आप और मैं कर सकेंगे बात। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी सुरक्षित रहें।